हाय एवरीवन, ये वीडियो beginner के लिए है जिनको पेंसिल चलाना बिल्कुल भी नहीं आता, या फिर जिन लोगों को आता है तो वो बहुत स्लो स्लो चलाते हैं। तो मैंने कुछ प्रैक्टिस बताई हैं, आप उन प्रैक्टिस को फॉलो करिए और पेंसिल चलाना आसानी से सीख जाएंगे। तो चलिए क्रॉस बना लेते हैं। और पेपर को एक ही एंगल में रखना, एक ही जगह पे रखना, उसको हिलाना नहीं है। एक क्रॉस बनाएंगे, एक बीच में डालेंगे और एक इधर डालेंगे। अब एक ही तरफ से खींचना है, सब एक ही साइड से लेके जानी है लाइन को। ऐसे पहले धीरे धीरे खींचनी है, उसके बाद फास्ट कर देनी है जब आपको प्रैक्टिस हो जाए तब। और एक चीज़ का ध्यान रखें, ये कोई लाइनें नहीं हैं, बस हमें हाथ इस एंगल में चलाना है। फिर हम इसके अपोजिट एंगल में चलाएंगे, इधर से, ये इसका अपोजिट है। इसी तरीके से हम हर एंगल में पेंसिल चलाना सीखेंगे ताकि हमारा हाथ जिधर को भी डिज़ाइन बनाना हो उधर को बना लें। अब हम ये मैंने लाइन खींची थी सारी, इन्हीं पर चलना है हमें और इस पेपर को बिल्कुल नहीं घुमाना है, यहीं रखा रहना है ये। तो अब नीचे की तरफ हाथ चलाना सीखेंगे, ऊपर से नीचे की तरफ इसे कंप्लीट कर लेंगे। फिर इसका इसकी अपोजिट में खींचेंगे लाइन। ये प्रैक्टिस आपको बार बार करनी है, जब तक करनी है जब तक आपको पेंसिल चलानी अच्छी तरीके से ना आ जाए तभी आप आगे बढ़ें, नहीं तो आगे जाके आपको दिक्कत होगी, काम स्लो होगा और लोग बोलेंगे आपका हाथ तो बहुत स्लो है। अब इसके अपोजिट में ऊपर की साइड में लेंगे। इस प्रैक्टिस करने का मतलब सिर्फ ये है हमारा हाथ हर एंगल में चल जाए, यानी हमें हर एंगल में हाथ चलाना आ जाए। अब इसको इस क्रॉस वाली लाइन में खींच लेंगे और अब इस साइड में। उसके बाद हम बनाएंगे एक सर्कल। उस सर्कल को पे भी आप बहुत प्रैक्टिस करें, जितना इसमें प्रैक्टिस करें उतना ही इधर। तो सर्कल बना लेते हैं और इसके बाद हम फाइव टाइम एक एंगल में घुमाएंगे थ्री, फोर और ये फाइव। अब इसके अपोजिट साइड में घुमाएंगे, वन टू थ्री फोर फाइव। अब इसके अपोजिट साइड में वन टू थ्री फोर फाइव। तो ऐसे ही हमें प्रैक्टिस करते रहना है। इतनी प्रैक्टिस करनी है कि हाथ बिल्कुल अच्छा हो जाए, जिससे कि हम ये फूल और ये पत्तियां आसानी से बना सकें। तो वीडियो अब यहीं पे ख़त्म होती है, तब तक आप अपना ख्याल रखें।